अंतरराष्ट्रीय युवा विद्वान, जैन दर्शन में यूनिवर्सिटी टॉप व गोल्ड मेडलिस्ट, जैन सिद्धांत एवं न्याय विषयों को सरलता से समझाने वाले, यूएसए, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया आदि अनेक देशों में जैन धर्म की महती प्रभावना करने वाले, पंडित टोडरमल पुरस्कार, युवा विद्वत रत्न आदि अनेक पुरस्कारों से सम्मानित मूर्धन्य विद्वान डॉक्टर संजीव कुमार गोधा जयपुर द्वारा जानिए धर्म का मर्म।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं श्रीमती संस्कृति जी गोधा के नाना जी एवं नानी जी, स्वर्गीय श्री राजमल जी गोधा, श्रीमती भंवर देवी जी गोधा, लवाण जिला दौसा, राजस्थान।
किसी भी सुख को कितना भी भोगने का प्रयत्न क्यों नहीं करो, लेकिन उसका अंत आता ही आता है। ऐसा नहीं हो सकता है कि एक बार हम सुख भोग रहे हैं तो ये परमानेंट है। क्या परमानेंट नहीं है ये सुख? आप भोग लो, थोड़ी देर तो मजा आएगा, फिर अंत हो जाएगा उसका। देखते देखते ही, भोगते भोगते ही आपको अधीनता नजर आने लग जाएगी। परतंत्रता नजर आ रही थी, उदय पुण्य का चल रहा है, लेकिन पुण्य का उदय उदय चलते चलते भी फिर समाप्त हो गया ये सुख। अब उसमें हमें सुख नहीं दिखाई दे रहा है, अब क्या करें? अभी तक तो मजा आ रहा था, अब नहीं आ रहा है, कर लो क्या कर लोगे, सौ सिर के हो जाओ, मजा गायब हो गया उसमें से। खाते खाते रसगुल्ला खाने में सुख आ रहा है और खाते खाते एकदम दुख चालू हो गया, अब क्या कर लोगे आप? महादोष है ये इंद्रियजन्य सुख, जिसे हम सुख कह रहे हैं, उस सुख में ये महान दोष पाए जाते हैं। उस दोष की चर्चा कर रहे हैं। पॉइंट नंबर वन क्या बतलाया? कर्म के अधीन है। पॉइंट नंबर टू क्या बतलाया? अंत कर सहित है। और पॉइंट नंबर तीन, दुखों से भरा हुआ है। ओहो, आप सोच रहे हो सुख आ रहा है, सुख आ रहा है, लेकिन उसके तो गर्भ में दुख भरे हुए हैं। कौन से सुख की बात कर रहे हो आप? अंत भी आ जाएगा। सुर धनु चपला चपलाई ऐसे शब्दों के प्रयोग किए हैं आचार्य विद्वानों ज्ञानियों ने। इंद्रधनुष के समान है, बिजली की चमक के समान है, क्या कहें आपसे, बादलों के समान है, विघटित हो जाता है, देखते ही छिप जाएगा ज्यों तारा प्रभात, पानी के बुलबुले के समान है। ओहो, कितना क्षणिक है। अंत कर सहित, दूसरा बिंदु। तीसरा बिंदु कहा, दुखों से भरा हुआ है। ओह, दुखों से लबालब भरा हुआ है, जिसे हम सुख समझ रहे हैं, इसमें तो दुख भरा हुआ है, इसमें तो आनंद ही नहीं है। इस सुख के अंदर तो आकुलता के बीज दिखाई दे रहे हैं, बेचैनी दिखाई दे रही है। भोगते समय भी आकुलता है, भोगने के पहले भी आकुलता है और भोगने के बाद भी आकुलता। अरे भाई साहब, ये तो दुख दुख है, ये दुख है कि इसमें आनंद है कहाँ? आनंद आ रहा है क्या? लड्डू खाने की इच्छा थी तो पहले से ही दुख चालू हो गया। यदि भूख हो तो विविध व्यंजन इष्ट मिष्ट प्रतीत हो। भूख ही नहीं है, सामने मेवा मिष्टान पकवान ला करके रख दो, अब उस सुख का क्या होगा? उसमें सुख दिखाई नहीं दे रहा यार, पेट भरा हुआ है भाई साहब,
शुद्ध आवाज़ आ रही
ठसा ठस पेट भरा हुआ है, ठसा ठस पेट भरा हुआ है, बिल्कुल पक्का यहां तक भर गया है, गले तक आ गई है। अब बतलाओ, अब आपके सामने डोसे लाए जाएं, अब क्या करो बोलो? खीर मालपुए मक्खन बड़े आपके सामने लाए जा रहे हैं, अब बताओ आप क्या करें, आपको क्या क्या अब मजा आ रहा है क्या? गया हुआ है, अरे नहीं नहीं यार भाई साहब, अभी तो नहीं, अभी तो नहीं ले पाऊंगा, सच में नहीं ले पाऊंगा, बिल्कुल नहीं ले पाऊंगा। ये जो तकलीफ है, ये कह रहे हैं वो इंद्रिय जन्य सुख दुखों से भरा हुआ है, क्या दुख से भरा हुआ है। पॉइंट नंबर तीन हो गया। और चौथे नंबर का पॉइंट कहा, पाप का मूल है। क्या पाप रूप है, पाप बंध का कारण है, आगामी दुखों का कारण है, इन फ्यूचर। क्या ये पाप का बीज कह दिया है उसे, पाप का बंध होगा, नरक निगोद का कारण है, तिर्यंच गति का कारण है, परभव में चारों गतियों में परिभ्रमण कराने वाला है, निगोद में ले जाएगा, तिर्यंच में ले जाएगा।
बंद पाप बंद पाप तो करेगा ही ना।
इसलिए श्रीमद जी साहब का वो वचन, वह सुख सदा ही त्याज्य रे पश्चात जिसके दुख भरा। चार हेतु दे दिए यहां, कर्मों के अधीन है, याद रखिएगा, चार कर्म के अधीन है, अंतकर सहित है, दुखों से भरा हुआ।
मतलब क्षणिक है।
अंतकर सहित का मतलब क्षणिक है, क्षणभंगुर है, और दुखों का, दुखों से भरा हुआ है और आगामी पाप बंध का कारण है। ये जान करके सम्यक दृष्टि ज्ञानी जीव सांसारिक सुखों की कामना नहीं करता, अतीन्द्रिय आनंद का स्वाद लेता है। उस सुख की तरफ बढ़िए, उस सुख की कोशिश कीजिए, उस सुख को प्राप्त करने का प्रयत्न कीजिए जो सुख आत्मा में है, विषयों में नहीं, पर वस्तुओं में सुख नहीं है, आत्मा में आनंद है, स्वभाव में आनंद है। आनंद बाहर नहीं है, आनंद अंदर है। शांति बाहर नहीं है, शांति भीतर है। जग देखो, सारी दुनिया घुमाओ, कहीं आपको सुख शांति नहीं मिलेगी। यदि आपको सुख शांति चाहिए तो अंदर आना पड़ेगा। कौन हूं मैं, क्या स्वरूप है मेरा? ये चैतन्य तत्व, ये सुख से भरा हुआ तत्व है। देखिए आप क्या क्या चीज मिल गई है मुनिराजों को, बोलो।
क्या मिल गया है हमारे परमात्माओं को? क्या मिल गया है? बाहर का नहीं, अंदर का सुख मिल गया है। बाहरी सुख नहीं, अतीन्द्रिय सुख मिल गया है। अतीन्द्रिय आनंद की प्राप्ति हो गई है। वो अतीन्द्रिय आनंद इंद्रिय जन्य नहीं है, वो विषयों का सुख नहीं है, वो पैसे का सुख नहीं है, वो संपत्ति का सुख नहीं है, वो खाने पीने का सुख नहीं है, वो लड्डू पेड़े का सुख नहीं है, वो कर्णेंद्रिय का सुख नहीं है, वो चक्षु इंद्रिय का सुख नहीं है। इन सारे इंद्रिय जन्य सुखों में चार प्रकार के महा दोष पाए जाते हैं, जिसकी बात यहाँ कही गई है। इसलिए ज्ञानी धर्मात्मा पुरुष इन इंद्रियजन्य विषयों का लक्ष्य छोड़कर अंदर में देखता है। सुख तेरे भीतर भरा, उसका कर श्रद्धान, फिर क्यों बाहर खोजता स्वयं सुख की खान, स्वयं सुख की खान। भैया विचार करना, जितनी बातें यहाँ कही जा रही है सब विचार करने के लिए कही जा रही है। कैसा अंग है ये, ये कैसा गुण है सम्यक दृष्टि ज्ञानी जीवों का, विचार तो कीजिए आप। कैसे कैसे दुख, कैसी कैसी परेशानियां दिखाई देती है, एक के बाद एक। जिन इंद्रिय जन्य विषयों की बात कर रहे हो, चक्षु इंद्रिय के विषय की बात कर रहे हो, कभी आंखें खराब हो जाती है। कर्णेंद्रिय के विषय की बात कर रहे हो, आप कान से सुनाई देना बंद हो जाता है। आप खाने पीने के सुख और आनंद की बात कर रहे हो, रसना इंद्रिय काम नहीं करती है, डॉक्टर बंद कर देता है, डायबिटीज हो जाती है, हार्ट की प्रॉब्लम्स हो जाती है, घी बंद कर देता है, मीठा बंद कर देता है। क्या करोगे आप, क्या भोगोगे आप? जिन सुखों की आप बात कर रहे हो उनमें आनंद कितना है, एक बार विचार तो कीजिए। क्या कर दिया है डॉक्टरों ने, बंद कर दिया भाई साहब, आप कर लो, आप क्या कर लोगे, एड़ी से चोटी तक का जोर लगा लो आप। आप, आप सोच नहीं सकते हो, हम जहां सुख मान करके बैठे हैं, हम जहां आनंद मान करके बैठे हैं, जिसमें हम मजा मान करके बैठे हैं, उसकी हालत क्या है। क्षण भंगुर है बिल्कुल। पुद्गल का क्या विश्वासा, जैसे पानी बीच पतासा, ओ जैसे चमत्कार बिजली का और इंद्रधनुष आकाशा, जैसे चमत्कार बिजली का और इंद्रधनुष आकाशा। ये सब पुद्गल हैं, पुद्गल जिसमें आनंद मान रहा है, जिनके पीछे दौड़े जा रहे हैं, जिनके पीछे भागे जा रहे हैं।
कितनी पराधीनताएं हैं भाई साहब, कितनी पराधीनताएं हैं, हैं?
इंद्रिय सुख सुख नहीं, इंद्रिय सुख सुख नहीं विषय बाधा सहित है।
विनाशीक है। प्रवचन सार की मूल गाथा है, कुंद कुंदाचार्य देव ने लिखा है, सपरम बाधा संयम विच्छिन्नम बंध कारणम विस्मम जम इंद्रिय ही लब्धम तम सौखम दुखम एवदा। मूल गाथा है प्रवचन सार में। इंद्री सुख सुख नहीं दुख है, विषम बाधा सहित है, है बंध का कारण दुखद, परतंत्र है विच्छिन्न है।
ये ये इसी कॉपी है बिल्कुल, जो ये है कि ये कॉपी है,
कैसे लिखी है आचार्यों ने, कुंद कुंद स्वामी ने। अरे ग्रंथों को खोल खोल करके देखो तो बात समझ में आती है, हम क्या कर रहे हैं, हम कहाँ भाग रहे हैं, हम किधर दौड़े जा रहे हैं भाई साहब।
पूरी कॉपी इसकी।
ये हालत है, पता नहीं है हमारे को, छोड़ करके चले जाएगा, ये शरीर यहीं छूट जाएगा। इस तन पर हल फिर जाएंगे और पशु चरेंगे घासा। ये जो तन है ना, जिस तन में सुख बुद्धि दिखाई दे रही है, जिसमें शांति दिखाई दे रही है, जिसमें मजा आ रहा है, अरे मजा आ रहा है, मजा आ रहा है, अभी तो दौड़े जा रहे हैं, थोड़ा सा उम्र बढ़ने दे, बढ़ती उम्र के साथ होने वाली परेशानियों को देखिए जरा, तो आपको समझ में आएगी बातें। 40, 45, 50 पार हो जाने के बाद में जो शरीर में प्रॉब्लम शुरू होती है, जो हार्ट की, किडनी की, जो डायबिटीज़ की, जो कमर दर्द है, जो कमर चालू हो जाती है, जो प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, कहते हैं क्या करें भाई साहब, फिर चालू करता है भाई साहब, फिर दौड़ना शुरू करता है। सुख के लिए क्या कहेंगे, हार्ट के लिए ब्लॉकेज नहीं हो जाए, ये नहीं हो जाए, डायबिटीज कम हो जाए। फिर डॉक्टर कहता है चलना तो पड़ेगा, पहले तो समय नहीं मिलता, अब शरीर के लिए समय निकालता है, अब एक्सरसाइज के लिए समय निकालता है, प्राणायाम के लिए, योगा के लिए, इसके लिए, नहीं नहीं थोड़ा सा, थोड़ा बहुत तो करना ही पड़ेगा भैया, भैया देख लो अब, अब ये धीरे धीरे कितनी एज हो गई है आपकी, 45 हो गई, अरे भाई साहब अब तो आपको धीरे धीरे चालू करना पड़ेगा पंडित जी, अब आप नहीं तो आपको पता नहीं है, आप दिन भर बैठे रहते हो, आप ये शरीर जो है ना, ये, ये बराबर ये उंगलियां जकड़ जाएंगी, ये पैर काम करना बंद कर देंगे, ये हाथ जो है ना जॉइंट्स, ये पेन शुरू हो जाएंगे आपके, जब तक यदि आप थोड़ा बहुत इनमें एक्सरसाइज नहीं करोगे तो। अब भाई साहब क्या बताओ, हमें इससे सुख दिखता ही नहीं है, हमें इसमें आनंद दिखता ही नहीं है। शरीर कितना भी बिगड़ जावे लेकिन आत्मा का जो आनंद है वो कुछ अपूर्व आनंद है। क्यों नहीं देखता है सम्यक दृष्टि ज्ञानी जीव इनकी तरफ, क्यों नहीं आकर्षित होता है? सम्यक दृष्टि ज्ञानी जीव के जीवन में निकांक्षित नाम का अंग क्यों दिखाई देता है? निकांक्षित, निकांक्षित, कांक्षा नहीं है, कांक्षा नहीं है, इच्छाएं मर गई है मान लीजिए। अरे एक ही तमन्ना है अपने में समा जाने की। अपने घर को देख बावरे, सुख का जहां खजाना रे, क्यों पर में सुख खोज रहा है, क्यों पर का दीवाना रे।
अपने घर को देख बावरे, सुख का जहां खजाना रे। सुख का खजाना है, भीतर तो देखा ही नहीं, माल तो अंदर भरा हुआ है, आनंद तो अंदर है, वो तो देखा ही नहीं है। क्यों नहीं देख रहा है, क्यों नहीं देख रहा है सम्यक दृष्टि ज्ञानी जीव, ये बतलाइए क्या क्यों नहीं देख रहा है, इसमें क्यों नहीं आनंद, आनंद आ रहा है? आर के जैन साहब मलाड वाले बोलो, क्यों नहीं मजा आ रहा है, इसमें आनंद आ क्यों नहीं रहा है? बात तो बतलाओ जरा।
आना है ही नहीं, आए
है ही नहीं, आएगा कहां से, है जिसमें है ही नहीं। मुझे वो दादा की पंक्तियां याद आती है, संसार अनुप्रेक्षा की पंक्तियां, बड़ी सुंदर पंक्तियां हैं, बहुत बार बहुत दिन हो गए बोले हुए, मन हो रहा है सुना देता हूं, सुनिए हमारे साथियों ने। संसार भावना की पंक्तियां हैं। मंथन करें दिन रात जल, धृत हाथ में आवे नहीं, रज रेत पेले रात दिन पर, तेल जो पावे नहीं। सदभाग्य बिन जो संपदा मिलती नहीं व्यापार में, निज आत्मा के भान बिन त्यों सुख नहीं संसार में, सुख नहीं संसार में। कांक्षा करो साहब, कांक्षा, काहे की कांक्षा करें, हैं? मंथन करे दिन रात जल, जल पानी, मंथन करे दिन रात जल, घृत हाथ में आवे नहीं, रज रेत पेले रात दिन पर, तेल ज्यों पावे नहीं। बोलो, दो लाइनें समझ में आई क्या? क्या कह दिया है? मंथन करो, मंथन, पानी को मथरा है, मथरा है भाई साहब पानी को, क्या मिलेगा कि नहीं? उसमें से घी निकलेगा कि नहीं निकलेगा? घी निकलेगा या नहीं? घृत है ना? नहीं। दो घंटे करें तो भाई साहब, दो घंटे कोशिश करें तो नहीं निकलेगा। कि साहब चार घंटे करूं तो कि नहीं निकलेगा। कि छह घंटे करूं तो, छह घंटे तक कोशिश कर रहा हूं, नहीं निकलेगा। अरे भाई साहब दिन रात एक कर दूंगा मैं, निकलेगा कि नहीं निकलेगा? बोलो प्रियंक जी भाई साहब, क्या कहना है आपको? नहीं निकलेगा। यार मेरे से क्या दुश्मनी है भाई साहब आपको? मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं, मैं इतनी कोशिश कर रहा हूं, और आपने पलट करके आपका तो क्या लगा, जबान हिला दी आपने तो कि नहीं मिलेगा। क्या? आप मेरी मेहनत को तो देखो। आपने बच्चन साहब की कविता की वो लाइनें नहीं पढ़ी है क्या? कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। क्या नहीं,
कोशिश करेगा क्या होगा?
कोई कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, ये बातें तो आपने सुनी है ना। तो मैं, मैं कोशिश कर रहा हूं तो मेरी हार होगी कि नहीं होगी? अरे कुछ फॉर्मेलिटी के लिए ही कह दो यार जिग्नेश भाई, इतना ही बोल दो कि नहीं नहीं पंडित जी कोई बात नहीं। लेकिन भाई साहब गलत कह कैसे दें ये तो बतलाओ आप, गलत कह कैसे दें? अच्छा दूसरी बात करो, चलो कोई बात नहीं, पानी में से घी तो नहीं निकलेगा तो रेत में से तेल निकाल लें। रज रेत पेले रात दिन पर तेल जो पावे नहीं। मेरे को तो इतना मजा आता है इन चार लाइनों में, मैं तो खो जाता हूं, ऐसा लगता है गुनगुनाते रहो बस। क्या स्वरूप भर दिया है, कितनी सुंदर पंक्तियों की रचना हुई है दादा के कर कमलों से। मंथन करे दिन रात जल धृत हाथ में आवे नहीं, रज रेत पेले रात दिन पर तेल जो पावे नहीं, तेल जो पावे नहीं। आगे तीसरी लाइन, सदभाग्य बिन जो संपदा मिलती नहीं व्यापार में। ये कह रहे हैं जिस सुख के पीछे भाग रहे हो पुण्य के उदय के बिना वो सुख मिलता नहीं है। पुण्य का उदय नहीं हो तो एड़ी से चोटी तक का जोर लगा लो, आप जब बेचने वाले होंगे उस समय मार्केट धराशायी हो जाएगा। कर लो आप, क्या कर लोगे, कर लो आप। सोच रहे थे, सोच रहे थे, मार्केट बढ़ता चला जा रहा है, वैल्यू बढ़ती चली जा रही है, वैल्यू बढ़ती चली जा रही है। आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ गई, आपके शेयर्स की वैल्यू बढ़ गई, आपकी चांदी की वैल्यू बढ़ गई, आपके गोल्ड की वैल्यू बढ़ गई। अरे बैठे बैठे ही और लखपति करोड़पति अरबपति हो गया, और मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया। तो अब क्या करें, अब बेचने के लिए तैयार है, और बेचने के लिए जिस दिन तैयार था उसी दिन मार्केट धड़ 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 गिरना शुरू हुआ। ए, मैं क्या करूं? सदभाग्य बिन जो संपदा मिलती नहीं व्यापार में। उदाहरण है, उदाहरण, सच्ची बात नहीं कह रहे हैं ये, ये सिद्धांत नहीं है। सदभाग्य बिन जो संपदा मिलती नहीं व्यापार में, निज आत्मा के भान बिन त्यों सुख नहीं संसार में। निज आत्मा के भान बिन त्यों सुख नहीं संसार में। सम्यक दृष्टि ज्ञानी जीव नहीं भाग रहा है, नहीं दौड़ रहा है, नहीं कांक्षित पना दिखाई दे रहा है। कांक्षा क्यों नहीं है उसके जीवन में, बताओ तो सही, कांक्षा क्यों नहीं है? सम्यक दृष्टि ज्ञानी जीव को कोई व्यक्ति ये बात कहे कि चल तुझे पैसा मिलेगा, चल तुझे संपत्ति मिलेगी, अरे चल तुझे ये ये मिलेंगे, ये गाड़ी गिफ्ट दे रहे हैं, चलो यहां आ जाओ, बोलो सम्यक दृष्टि ज्ञानी जीव को कोई व्यक्ति ये कहे कि तुम बांग्लादेश शिफ्ट हो जाओ और उसके बाद में तुम्हारे को गाड़ी देंगे, बंगला देंगे, इतनी प्रॉपर्टी देंगे, इतनी संपत्ति देंगे, तो वो कहेगा करूंगा क्या मैं, जहां जिनेंद्र देव के दर्शन नहीं है वहां जाकर के करूंगा क्या मैं। जिनेंद्र देव के दर्शन चाहिए, जिनवाणी चाहिए, तत्व ज्ञान चाहिए, वस्तु स्वरूप के विचार करने के लिए चांस चाहिए, मौके चाहिए। हमें तो ऐसी जगह चाहिए जहां आराधना हो सके, हमें तो ऐसी जगह चाहिए जहां जिनवाणी सुनने का अवसर मिले, जहां जिनेंद्र देव के दर्शन मिले। हम नहीं रहेंगे ऐसी जगह पर, हमें नहीं चाहिए कि नहीं नहीं ये मिलेगा ये मिलेगा। अरे आपको क्या कौन कौन सी फैसिलिटी होती है आप ज़्यादा समझते हैं आप लोग। ऐसी ऐसी plus A plus B plus Z plus है और न मालूम क्या क्या, जो भी आप समझो, ये सब आपको सिक्योरिटी मिल रही है, फैसिलिटी मिल रही है। क्या काम कुछ नहीं, आपको वहां जाकर के मैनेजर बना देंगे, ये बना देंगे, सीईओ बना देंगे, कंपनी का ये कर देंगे, आपके लिए ऑफर है। अरे क्या करें ऐसे ऑफर को, ज्ञानी जीव लात मारता है ऐसे ऑफर को। क्या ऐसे ऑफर को वो लोफर समझता है। ये क्या पागलों जैसी बातें हैं, पर में सुख खोज रहा है। सदभाग्य बिन जो संपदा मिलती नहीं व्यापार में, निज आत्मा के बान बिन त्यों सुख नहीं संसार में, सुख नहीं संसार में। ये लाइफ स्टाइल है। क्या पढ़ रहे हैं भाई साहब हम, हम क्या पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ा है हमने? ये पढ़ो तो सही, लाइनें क्या कह रही है यहाँ। निकांक्षित समय तो दौड़ता चला जाता है, थोड़ी सी तो मग्न होकर के बात क्या करने लग जावे, ऐसा लगता है समय भाग गया, ये क्या कर रहे हो आप, हैं? <laughs> देखिए जरा, खो जाते हैं पंक्तियों में। भावार्थ में कह रहे हैं जो कर्म के अधीन है, इंद्रिय सुख की बात कर रहे हैं, निकांक्षितपन की चर्चा कर रहे हैं, सम्यक दृष्टि के आनंद की चर्चा कर रहे हैं, सम्यक दृष्टि की विरक्ति की चर्चा कर रहे हैं। देखिए तो कई क्या क्या कह रहे हैं, ये कर्म के अधीन है, नंबर वन, नंबर वन कर्म के अधीन है। नंबर टू अंत कर सहित है, खत्म हो गया। ओ लो लड्डू होगा क्या हुआ, खत्म हो गए बेटा, अब, अब तो, अब तो कल बनेंगे दोबारा। अरे ये क्या हुआ, खत्म होने के पहले बनाया करो आप, क्या करो तो लड्डू भी खत्म होंगे, पेड़े भी खत्म होंगे, मिठाई भी खत्म होगी, कोई परमानेंट थोड़ी ना बना रहेगा। जिस आनंद की कल्पना कर रहे हो ये आनंद कोई परमानेंट रहने वाला थोड़ी ना है, अंत कर सहित है। जिसका हृदय, ओ जिसका हृदय, क्या कह रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं भाई साहब? उस उसकी बात कर रहे हैं जिसको आप सुख मान करके बैठे हो। प्रदीप पाटनी जी साहब, जिसमें अपन मान करके बैठे हैं कि इसमें सुख है, अरे इसमें तो मजा आएगा यार, इसमें तो मजा आएगा, वो मजा ही गायब हो जाता है। एक जोक सुनाया हमने आपको और सारी सभा खिलखिला करके हंस पड़ी, मजा आ गया और तालियां बजाने लग गए, ओ मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया। और दूसरे दिन फिर हमने वही सुनाया तो फिर क्या होगा?
बजेगी तालियां थोड़ी बहुत, ठीक है यार, दोबारा सुना दिया पंडित जी। तीसरे दिन फिर वही सुनाया, क्या फिर क्या हुआ? चौथे दिन फिर वही सुनाया, पांचवें दिन आएगा ही नहीं कोई। क्या ये तो यार वही वही बात है, ये वही तो बात है, क्या है, मजा ही नहीं आ रहा है, मजा ही नहीं आ रहा है। जिसमें एक बार आनंद आया था उसमें दोबारा भी आनंद आना चाहिए कि नहीं? जिसमें दो बार आनंद आया था उसमें तीसरी बार आनंद आना चाहिए था कि नहीं? यदि उसमें नहीं आ रहा है इसका मतलब उसमें था ही नहीं, वो काल्पनिक था, वो भ्रम था, वो धोखा था, वो गलतफहमी थी। भैया सच्चा सुख अपने में है, भैया सच्चा सुख आत्मा में है, भैया आत्मा का सुख अलग ही प्रकार का होता है। ज्ञानी जीव उसका श्रद्धान करते हैं, ज्ञानी जीव के श्रद्धान में अतीन्द्रिय आनंद रूपी सुख बसा हुआ है। श्रद्धा उसको अतीन्द्रिय आनंद की है, श्रद्धा उसे आंतरिक सुख की है। देखो क्या कह रहे हैं, हृदय दुखों से भरा हुआ है। किसका हृदय दुखों से भरा हुआ है? ओम प्रकाश जी योगी साहब, किसका हृदय दुखों से भरा हुआ है? हमारा, है, जगत के लोगों का? अरे नहीं नहीं नहीं, क्या जगत के लोगों की बात नहीं कर रहे हैं, ये उन इंद्रियजन्य विषयों की बात कर रहे हैं जिन विषयों में हमें लग रहा था कि ये तो सुख से भरा हुआ है। ये कह रहे हैं उसका हृदय तो दुख से भरा हुआ है। उस इंद्रियजन्य विषय का हृदय दुख से भरा हुआ है। ओहो, मैं पहचान ही नहीं पा रहा हूं, जहरीले हैं ये, जहरीले। इंद्रिय के भोग मधुर विष सम, लावण्यमयी कंचन काया, यह सब कुछ जड़ की क्रीड़ा है, मैं अब तक जान नहीं पाया। क्या लिख दिया युगल जी बाबूजी साहब ने, हैं दोनों क्या जबरदस्त महापुरुष। क्या लिखा है युगल जी साहब ने, जैसी दादा की पंक्तियां वैसी बाबूजी साहब की पंक्तियां। क्या लिखते हैं ये, क्या बोली मैंने पंक्तियां? इंद्रिय के भोग मधुर विष सम। क्या क्या बात कर रहे हो, जहर है जहर, खाएगा तो मरेगा। क्या बात कर रहे हो साहब, क्या बात कर रहे हो, मजा आ रहा है मुझे, मजा आ रहा है, खाना खा मत लेना, जहर है। अरे मीठा लग रहा है मेरे को, अरे तुझे लग रहा है मीठा लेकिन जहर है, ये मीठा जहर है, हैं? इंद्रिय के भोग मधुर विष सम, लावण्यमयी कंचन काया। ये चमकदार कंचन सोने जैसा रंग है तेरा, चांदी जैसे बाल हैं, एक तू ही धनवान है।
सोचो आप जरा क्या कह रहे हैं। सोने जैसे, ये सोने जैसी चमकती हुई काया, अरे क्या सुंदर स्वरूप दिखाई दे रहा है, अरे बड़ा गजब दिखाई दे रहा है भाई साहब, अरे भाई क्या सुंदर दिखाई दे रहा है तुझे, किसका आनंद, क्या। इंद्रिय के भोग मधुर विष सम, लावण्यमयी कंचन काया।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं श्रीमती संस्कृति जी गोधा के नाना जी एवं नानी जी, स्वर्गीय श्री राजमल जी गोधा, श्रीमती भंवर देवी जी गोधा, लवाण जिला दौसा, राजस्थान।